हम आपको दिखा रहे हैं कि मुख्यमंत्री yogi adityanath यहाँ पर कार्यक्रम के शुभारंभ करते हुए कलश का जो पूजन है, तुलसी का पेड़ उनको दिया जा रहा है, वो आप देख सकते हैं तस्वीरों में। मुख्यमंत्री यहाँ पर मौजूद हैं, यहीं से कार्यक्रम की वो शुरुआत भी करेंगे। मुख्यमंत्री यहाँ पर पहुंच चुके हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जिस तरह से तस्वीरें हैं, जिस तरह से तस्वीरें हैं वो आप दिखा सकते हैं कि मुख्यमंत्री yogi adityanath यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। आप ये तस्वीरें देख सकते हैं। स्वच्छता अभियान कार्यक्रम की शुभारंभ किया जा रहा है, शुभारंभ हो रहा है और देखिए शंख की जो ध्वनि है वो वहां पर आपको सुनाई दे रही है। मुख्यमंत्री की तस्वीरें आप देख सकते हैं। परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह हैं, उनके साथ कई सारे लोग हैं, वो तस्वीरें आप देख सकते हैं। मुख्यमंत्री yogi adityanath कार्यक्रम का शुभारंभ कर रहे हैं। कार्यक्रम का शुभारंभ करते हुए आप दिखाई दे रहे हैं, वो तस्वीरें आप देख सकते हैं जो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। मुख्यमंत्री उनकी जो जो लोग हैं वो तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं, जो तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं तो वो आप देख सकते हैं। मुख्यमंत्री yogi adityanath देखिए वहां पर बटन दबाकर कार्यक्रम की जो बटन दबाकर शुरुआत कर रहे हैं। आप मुख्यमंत्री yogi adityanath को तस्वीरों में देख सकते हैं, यहाँ पर पहुंचे। देखिए उन्होंने स्वच्छता तीर्थ स्वच्छ अभियान की शुरुआत कर दी है, वो आप देख सकते हैं, वो आप देख सकते हैं। अभियान की शुरुआत मुख्यमंत्री ने कर दी है और ताला बजा दिया, ताल, ताल जो ताली है वो बजा दिया है। बसों को हरी झंडी दिखाते हुए मुख्यमंत्री yogi adityanath बसों को हरी झंडी दिखा रहे हैं, वो आप दिखा रहे हैं तस्वीरों में। देखिए यहाँ मुख्यमंत्री के साथ सचिव तीर्थ ट्रस्ट के जो सचिव हैं चंपत राय, वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। बसों को हरी मुख्यमंत्री adityanath मुख्यमंत्री yogi adityanath यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। आप हरी झंडी दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। हरी झंडी यहाँ पर मुख्यमंत्री देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री हरी झंडी दिखा रहे हैं और यहाँ से जो बसें हैं वो यहाँ से संचालित हो रही हैं, जो बसें संचालित हैं वो आप दिखा रहे हैं, वो आप देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री yogi adityanath हरी झंडी हरी झंडी दिखाते हरी झंडी दिखाते हरी हरी झंडी दिखाते हरी झंडी दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। आप देख सकते हैं हरी झंडी दिखा रहे हैं। और देखिए यहाँ से जो स्वच्छता की जो गाड़ियां हैं वो यहाँ से जाती हुई राउंड ले रही हैं। आ, वो आप देख सकते हैं कि तीस दिसंबर को प्रधानमंत्री ने बाकायदा यहाँ पर वो कार्यक्रम आयोजित किया था और आज देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री yogi adityanath अपने कार्यक्रम की शुरुआत कर रहे हैं। स्वच्छ तीर्थ अभियान, स्वच्छ तीर्थ अभियान की ये शुरुआत yogi adityanath की तरफ से किया जा रहा है, जिसका नासिक से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आह्वान किया था। तो ये देखिए स्वच्छता अभियान की जो गाड़ियां हैं यहाँ पर उनको हरी झंडी दिखा रहे हैं मुख्यमंत्री yogi adityanath. उनके साथ कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही, ayodhya के सांसद लल्लू सिंह, वेद विधायक वेद गुप्ता, मेयर गिरीशपति त्रिपाठी, कमिश्नर गौरव दयाल, सभी लोग यहाँ पर आपको मौजूद हैं। नगर आयुक्त विशाल सिंह यहाँ पर आपको मौजूद है। सभी लोग यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। तो स्वच्छता अभियान की जो तस्वीरें हैं वो वो दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो झंडियां हैं वो आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो तस्वीरें हैं वो आपको हम दिखा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ की जो तस्वीरें हैं वो हम आपको दिखाई दिखा रहे हैं। तो मुख्यमंत्री yogi adityanath ने आ, हरी झंडी दिखाई है जो हम आपको आ, तस्वीरों में दिखा रहे हैं। जो पूरी तैयारी है वो हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर जो तैयारियां हैं वो आप देख सकते हैं। दिव्या
आदरणीय
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो अयोध्या से लगातार तस्वीरें सामने आ रही हैं, मुख्यमंत्री पहुंच चुके हैं, हमारे वरिष्ठ सहयोगी अजीत वहां पर मौजूद है। अजीत, हम चाहेंगे कि तस्वीरें जरा दिखाइए वहां से एक बार।
और सुंदर अयोध्या का स्वप्न साकार करेंगे।
आ, देखिए बिल्कुल दिव्या, मुख्यमंत्री ने पहले कलश की पूजा की और उसके बाद शंख ध्वनि हुई और उसके बाद स्वच्छता अभियान की शुरुआत कर दी है। ठीक पीछे हमारे मुख्यमंत्री yogi adityanath मौजूद हैं। एक बार हम आपको तस्वीरें देखते हैं, दिखा देते हैं। वहां से यहाँ आकर वो जो स्वच्छता अभियान है उसकी शुरुआत करेंगे, उसको जो झाड़ू है वो लगाएंगे।
अब हम माननीय मुख्यमंत्री जी से
और आप देखिए हमारे पीछे जो तस्वीरें हैं वो आपको दिखाई दे रही हैं कि मुख्यमंत्री yogi adityanath समेत सरकार के बहुत सारे जो मंत्री हैं, अधिकारी हैं, परिवहन मंत्री हैं, कृषि मंत्री हैं, सभी लोग वहां पर मौजूद हैं।
अनुरोध करेंगे कि प्रधानमंत्री माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा स्वच्छ तीर्थ अभियान
तो वो तस्वीरें आप देख सकते हैं क्योंकि मुख्यमंत्री yogi adityanath वहां से सीधे देखिए जो गाड़ियां हैं वो वहां से अब रवाना हो चुकी हैं, क्योंकि सीएम अब वहां से सीधे यहीं मूव करके आएंगे और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं।
को अपने श्रमदान द्वारा इस कार्यक्रम का
तो अब आप देख सकते हैं कि देखिए जो सिक्योरिटी है लता मंगेशकर चौराहे पर वो आपको दिखाई दे रही है और किसी भी वक्त मुख्यमंत्री वहां से सीधे यहां आएंगे जहां पर वो स्वच्छता अभियान की शुरुआत करेंगे। और स्वच्छता अभियान की शुरुआत कर चुके हैं, चूंकि वाहनों को देखिए हरी झंडी दिखा दिया है उन्होंने, स्वच्छ जो स्वच्छ तीर्थ अभियान है उसकी उन्होंने शुरुआत कर दी।
हमारे परम आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय हमारे नगर निगम के वाहनों को हरी झंडी दिखाने के उपरांत अब माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा स्वच्छ तीर्थ अभियान अपने श्रमदान से इस अयोध्या नगरी को विश्व पटल पर नंबर एक पर स्वच्छ अयोध्या, सुंदर अयोध्या दिखाने के लिए जो संकल्पित है, उसमें हम सभी अयोध्यावासी अपने हृदय की गहराइयों से संकल्पित है कि हम अपनी इस अयोध्या को स्वच्छ अयोध्या और सुंदर अयोध्या दिखाएंगे।
और देखिए अब मुख्यमंत्री आपको आते हुए दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर स्वच्छता अभियान की जो है वो शुरुआत करेंगे मुख्यमंत्री yogi adityanath. यहाँ पर झाड़ू लगाएंगे, वो आप देख सकते हैं तस्वीरों में, तस्वीरों में देख सकते हैं, आ, देख सकते हैं। और देखिए मुख्यमंत्री yogi adityanath के हाथों में देखिए अब मास्क लगा रहे हैं वो। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने अयोध्या में स्वच्छ तीर्थ अभियान की शुरुआत कर दी है। साथ ही अब वो झाड़ू लगाते हुए आपको नजर आएंगे और आप देखो तस्वीरें हम सीधे दिखा रहे हैं। यहाँ पर मुख्यमंत्री yogi adityanath मौजूद अब मास्क लगाकर स्वच्छता अभियान के लिए तैयार हो रहे हैं। और देखिए उनके हाथों में झाड़ू है, अब वो साफ सफाई करेंगे। यहाँ पर जो तस्वीरें हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं कि मुख्यमंत्री झाड़ू लगाने जा रहे हैं।
अपने श्रमदान से कार्यक्रम का शुभारंभ करते हुए।
वहाँ की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि स्वच्छता अभियान की शुरुआत होने जा रही है मुख्यमंत्री yogi adityanath की। वो आप देख सकते हैं कि जो तैयारियां हैं वो शुरू कर दी गई हैं। उनके हाथों में अब देखिए मास्क लगा लिया उन्होंने, हाथों में झाड़ू दे दिया है। वो मुख्यमंत्री यहाँ पर आपको झाड़ू लगाते हुए नजर आएंगे क्योंकि वो स्वच्छता अभियान की जो है वो शुरुआत कर रहे हैं। तो मुख्यमंत्री दिव्या यहाँ पर पहुंचे, पहले उन्होंने बटन दबाया, कलश की पूजा करी और आप देखिए
बिल्कुल अजीत, और इस वक्त जो अयोध्या बदली बदली अयोध्या हम तस्वीरों में देख रहे हैं, ये इतना यहाँ तक पहुंचना इतना आसान नहीं था, इसीलिए मुख्यमंत्री जब संबोधन देंगे तो इस बात का जिक्र करेंगे, तो इसमें हर किसी की भागीदारी जरूरी है, चाहे आम हो या फिर खास।
देखिए, बिल्कुल मुख्यमंत्री हमेशा यही बात कहते हैं कि हर जगह भागीदारी जरूरी है। और आप देखिए मुख्यमंत्री yogi adityanath आपको मुख्यमंत्री yogi adityanath साफ सफाई कर रहे हैं, स्वच्छता अभियान की शुरुआत कर दी है। वो ayodhya के लता मंगेशकर चौराहे पर झाड़ू लगा रहे हैं। और आप देखिए मुख्यमंत्री yogi adityanath हैं, उनके साथ सचिव जो चंपत राय हैं, तीर्थ के सचिव हैं, वो आपको दिखाई दे रहे हैं। ayodhya के मेयर हैं गिरीशपति त्रिपाठी, विधायक। देखिए मुख्यमंत्री yogi adityanath आपको झाड़ू लगाते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर साफ सफाई जो अभियान है उसकी मुख्यमंत्री ने शुरुआत कर दी है। बाकायदा स्वच्छ तीर्थ स्वच्छ अभियान, इसीलिए कहा जाता है अवधपुरी अत रुचिर बनाई। तो देखिए यहाँ पर जो कार्यक्रम है वो स्वच्छता अभियान की उसकी शुरुआत मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कर दी है। यहाँ पर जो झाड़ू लगाया जा रहा है, चूंकि नासिक से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी शुरुआत की थी और यहाँ पर मुख्यमंत्री yogi adityanath हैं। वो देखिए वहां पर जो कूड़ा है, जो पत्तियों को बटोरा है, मुख्यमंत्री देखिए वहां पर उठाते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको। आ, आ, आप देखिए वहां पर वहां पर दिखाई दे रहे हैं। अब देखिए वहां पर मुख्यमंत्री ने देखिए साफ सफाई करी है और वहां से आ, जो है आ, आ, साफ सफाई और अभियान वहां पर सुनाई दिखाई दे रहा है।
ये सुपर एक्सक्लूसिव तस्वीरें दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं मुख्यमंत्री yogi adityanath को।
आ, आप देख सकते हैं तस्वीरें, आप देख सकते हैं तस्वीरें।
तस्वीरों में आप देख सकते हैं Lata Mangeshkar चौक पर यह सफाई अभियान चलाया जा रहा है।
यहाँ पर मुख्यमंत्री खुद देखिए हाथों से उन्होंने साफ सफाई।
मुख्यमंत्री खुद श्रमदान कर रहे हैं, झाड़ू लगाकर ये स्वच्छता का संदेश मुख्यमंत्री की तरफ से दिया गया है। फिलहाल ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपके सामने। ayodhya के मेयर वहां पर मौजूद हैं, प्रमुख सचिव मौजूद हैं और तमाम अधिकारी अपनी मौजूदगी दर्ज करवा रहे हैं। एक बड़ा संदेश, बड़ा मैसेज देने की भी कोशिश हो रही है। हमारे साथ हमारे सहयोगी नीतीश भी लगातार बने हुए हैं। नीतीश, आपके पास क्या अपडेट? तस्वीरें हम लगातार देख रहे हैं, स्वच्छता अभियान का संदेश दिया जा रहा है।
जी, हम इस वक्त रोडवेज पर मौजूद हैं और यहाँ पर कुछ देर में मुख्यमंत्री पहुंचेंगे। उनके स्वागत के लिए यहाँ पर तमाम तरह के ये जो सांस्कृतिक रंग आपको है सामने है वो दिखा रहे हैं हम आपको। और यहाँ से मुख्यमंत्री पर्यावरण रक्षा, ayodhya के पर्यावरण को किस तरह से सुरक्षित किया जाए उसका संदेश देते हुए नजर आएंगे। यहाँ से ई वी बसों का यहाँ पर जो संचालन शुरू होगा उसकी शुरुआत करेंगे। इसके साथ ही अगर जो ईटो यानी इलेक्ट्रॉनिक ऑटो है उसकी शुरुआत करेंगे। और उस ईटो में सबसे बड़ी खासियत यह है कि उसको महिलाएं संचालित करेंगी, यानी जो ईटो है उसको महिलाएं चलाती हुई नजर आएंगी। ayodhya इस बार महिला सशक्तिकरण का भी संदेश देगा और आज उसकी शुरुआत यू पी के मुख्यमंत्री करेंगे और उनके स्वागत के लिए ये देखिए इंतजार में ये तमाम सांस्कृतिक कलाकार यहाँ पर खड़े हैं और पूरे प्रदेश की जो सांस्कृतिक कला है उसको यहाँ उतारने का प्रयास किया गया है। तो ayodhya में जिस तरह से कहा जा रहा है कि अब जो रंग है वो पूरी तरह से जमने लगा है, तो वो जमा हुआ रंग और आपके सामने ये तमाम सांस्कृतिक
बिल्कुल नीतीश, ये जो कलाकार यहाँ पर पहुंचे हैं सांस्कृतिक प्रस्तुति देने के लिए, जरा इनसे भी बातचीत कीजिए, कहाँ से आए ये और कितना उत्साह नजर आ रहा है उन्हें?
बात करते हैं। ये जो छोटी कन्याएं हैं ये जो यहाँ पर प्रस्तुति देने के लिए आई हैं, कहाँ से आई हैं आप?
जी, ayodhya से ही हैं।
ayodhya से ही हैं। किस किस क्षेत्र का ये नृत्य है?
जी, अवध लोक का नृत्य है।
अवध क्षेत्र का।
जी।
अवध क्षेत्र का नृत्य ये लोग प्रस्तुत कर रही हैं। और देखिए यहाँ पर ये जो लाठी लेकर हाथों में युवा खड़े हैं, कहाँ से आए आप लोग?
ayodhya.
ayodhya से ही हैं।
ayodhya से।
किस क्षेत्र का ये आपका जो है ये कार्यक्रम है? जो
फरवाही।
ये देखिए, ये शंखनाद भी है और ये विकास का जो शंखनाद है ये आपके सामने। कुछ और भी हैं लोग यहाँ पर जो अपना प्रस्तुति लेकर यहाँ पर पहुंचे हैं लोग। तो आप लोग कहाँ से? Ayodhya से ही?
Ayodhya लोकल।
प्रस्तुति कहाँ की है?
बधावा Ayodhya की है, बधावा लोक नृत्य।
बधावा लोक नृत्य है।
जी जी जी।
देखिए ये अलग अलग जो इनकी लोक कला है इसको प्रस्तुति यहाँ पर दे रही है। देखिए ढोल वाले भी हैं और ये देखिए यहाँ पर आपको ये सारी कलाएं यहाँ पर दिखाई देंगी और इन कलाओं का प्रदर्शन मुख्यमंत्री के स्वागत के लिए, और अभी से ये प्रदर्शन शुरू हो गया है। और ये देखिए उत्साह देखिए, यहाँ पर आपको ये ढोल बजाते हुए लोग, हारमोनियम बजाते हुए लोग दिखाई देंगे। इसके अलावा आप आगे आइए, ये देखिए सांस्कृतिक कला आपके सामने ये दिखाई देगी। नृत्य का ये जो दृश्य है ये आपको दिखाई दे रहा है। तो पूरे रोडवेज क्षेत्र में ही नहीं, अगर पूरी Ayodhya की बात करें तो अलग अलग इस तरह के सांस्कृतिक मंच सजे हुए हैं। और जब यूपी के मुखिया Ayodhya में हैं और जिस तरह से Ayodhya के विकास पर अपनी पैनी निगाह बनाए हुए हैं और जल्द ही प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है, तो पूरी Ayodhya इन दिनों इन्हीं सांस्कृतिक उत्सवों में डूबी हुई है। और इसकी एक झलक मुख्यमंत्री के सामने भी, और कुछ ही क्षणों में कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री यहाँ पर आएंगे और आने के साथ जिस तरह से इलेक्ट्रॉनिक बस की सौगात यहाँ की जनता को, Ayodhya की जनता को देंगे, वो आने वाले समय में Ayodhya को नया रूप प्रदान करती हुई नजर आएगी। ये तस्वीरें आपके सामने देखिए, अलग अलग लोक कलाएं यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। हर तरह की कलाओं से सुसज्जित ये जो कलाकार हैं वो यहाँ पर दिखाई देंगे। और इन कलाओं का प्रदर्शन मुख्यमंत्री के स्वागत के लिए ही नहीं, बल्कि अब Ayodhya पूरी तरह से जो सांस्कृतिक रंग है उसमें डूब गई है, इसको दर्शाने के लिए भी कहा जाएगा, किया जाएगा। तो जो और भी लोक कलाकार हैं उनसे जान लेंगे। तो कौन सी प्रस्तुति दे रहे हैं आप?
हम गायन बैंड, गायन बैंड।
मृदंगम बजा रहे हैं।
नहीं नहीं, खोल खोल।
तो आप देखिए, ये देखिए यहाँ पर ये प्रस्तुति आपके सामने, और ये जो कलाकार हैं वो अपनी प्रस्तुति देते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो हम इनसे जानेंगे ये जिस तरह से लोक कलाओं का प्रदर्शन यहाँ पर कर रहे हैं कलाकार, कितना अद्भुत दृश्य, मुख्यमंत्री का इंतजार और पूरे शहर में इस तरह का माहौल उत्सव का, क्या कहना है। तो आप देखिए यहाँ पर जो कलाकार हैं वो आपको यहाँ पर प्रस्तुति देते दिखाई देंगे और पूरी तरह से उत्सव के रंग में रंगी हुई Ayodhya, हर तरफ आपको ये दृश्य दिखाई देंगे। और इसके बाद एक तस्वीर और दिखाऊंगा, सामने एक मंच लगा हुआ है, यहाँ से मुख्यमंत्री जो ईवी सेवा है उसकी जो सौगात देंगे, इस मंच से मुख्यमंत्री यहाँ पर सौगात देंगे ईवी सेवा की। और आप देखिए यहाँ पर ये दिव्य Ayodhya, दिव्य Ayodhya का जो संदेश है वो प्रसारित हो रहा है। तो देखिए इसमें जो जो सौगातें हैं उनका आपको एक दृश्य हम दिखा रहे हैं। ईवी कैब बुकिंग सुविधा, इसके साथ Ayodhya में स्टे की स्टे बुकिंग की सुविधा, गाइड बुकिंग की सुविधा, और इस ऐप के जरिए जो दिव्य Ayodhya ऐप है उसकी भी शुरुआत जो होगी वो इन सारी सुविधाओं को देने वाली होगी।